SBT News पर आप देख रहे हैं राजस्थान की बड़ी खबरें। कोरोना संकट के कारण लगाए गए लॉकडाउन का दूसरा चरण खत्म होने वाला है। इससे पहले केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से ग्रीन जोन का नियम बदल दिया गया है। अब जिन जिलों में पिछले 21 दिनों से कोई नया केस नहीं आएगा, उन्हें ग्रीन जोन में शामिल किया जाएगा। पहले 28 दिनों में नया केस नहीं आने पर ग्रीन जोन का दर्जा मिलता था। स्वास्थ्य मंत्रालय के नए वर्गीकरण के अनुसार एक जिले को ग्रीन जोन के रूप में माना जाएगा अगर पिछले 21 दिनों में कोई मामला दर्ज नहीं किया गया है। मंत्रालय ने देश के 319 जिलों को ग्रीन जोन घोषित किया है। वहीं एक जिले रेड जोन और दो सौ चौरासी जिले ऑरेंज जोन घोषित किए गए हैं। कोटा शहर में कोरोना का संक्रमण लगातार बढ़ रहा है। प्लानिंग के अभाव में अब ये वायरस शहर की कॉलोनियों में गदर मचाने लगा है। हालात ये हैं कि रोजाना बड़ी संख्या में कोरोना संक्रमित मिल रहे हैं। इधर चिकित्सा महकमा वायरस की रोकथाम में फेल नजर आ रहा है। स्थिति ये हो गई है कि चिकित्सा विभाग के सर्वे और स्क्रीनिंग पर सवाल उठने लगे हैं। पिछले दिनों हॉटस्पॉट सेंटर से कुछ लोग गंभीर हालातों में अस्पताल पहुंचे और उनकी मौत हो गई। जयपुर क्षेत्र में प्रसव से तीन दिन पहले मंगलवार को कानोता के एक निजी अस्पताल में जांच के लिए आई महिला कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। चिकित्सा विभाग ने गुरुवार को बस्सी उपखंड अधिकारी को कानोता में संचालित निजी अस्पताल को 24 घंटे के लिए सील करने के निर्देश दिए हैं। जानकारी के अनुसार जमवा रामगढ़ उपखंड के गांव राहोरी की महिला बुधवार को कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी। पति ने बताया कि महिला को प्रसव पीड़ा होने पर महिला चिकित्सालय जाने से पहले कानोता स्थित निजी अस्पताल लेकर आए। महिला ने अगले दिन जयपुर महिला चिकित्सालय में जुड़वा बच्चों को जन्म दिया, जहां जांच में महिला कोरोना पॉजिटिव पाई गई। जयपुर में लॉकडाउन का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ पुलिस की सख्ती जारी है, लेकिन उसके बाद भी राजधानी में कई भूमाफिया सक्रिय हो रहे हैं। ताजा मामला सांगानेर सदर थाना इलाके का है, जहां पर चार से पांच दिन के भीतर ही चार लोगों ने प्लॉटों पर कब्जे की एफआईआर दर्ज कराई है। जिस सोसाइटी के पट्टे से प्लॉट खरीदे गए थे उसके खिलाफ और जिस काश्तकार की जमीन थी उसके खिलाफ मुकदमे दर्ज कराए जा रहे हैं। उदयपुर में पुलिस ने कोरोना महामारी के प्रति जन जागरूकता के लिए विशाल रूट मार्च निकाला। ये रूट मार्च जिला कलेक्ट्रेट कार्यालय से आरंभ हुआ और शहर के विभिन्न इलाकों से होकर गुजरा। रूट मार्च में एसपी कैलाश बिश्नोई के नेतृत्व में आला अधिकारी और जवान शामिल हुए। टोंक जिले के मालपुरा क्षेत्र में जीप और बाइक में भिड़ंत होने से दो युवकों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। पुलिस के अनुसार ये दोनों युवक बाइक पर आ रहे थे। रास्ते में मालपुरा केकड़ी मार्ग पर तितरिया मोड़ के पास उनकी बाइक की जीप से भिड़ंत हो गई। मृतकों की शिनाख्त दत्तोप गांव के कैलाश और मोहित के रूप में हुई है। जयपुर में सांगानेरी गेट नाकाबंदी पॉइंट पर तैनात कांस्टेबल ड्यूटी के दौरान कोरोना पॉजिटिव हो गया। अतिरिक्त पुलिस आयुक्त यातायात राहुल प्रकाश कांस्टेबल के घर पहुंचकर बच्चों से मिले और उन्हें सावधानी रखने के बारे में बताया और किसी भी परेशानी में तुरंत संपर्क करने को कहा। अतिरिक्त पुलिस उपायुक्त सतवीर सिंह, ललित शर्मा, दिलीप सोनी और रजनीश सभी परिवारजनों से मिले। भर्ती कांस्टेबल ने ठीक होते ही ड्यूटी ज्वाइन करने की इच्छा जताई।
अजमेर में लॉकडाउन के दौरान कोई भी मानव भूखा नहीं रहे। संत निरंकारी मंडल ब्रांच अजमेर के सेवादारों द्वारा 25 मार्च से लगातार विभिन्न क्षेत्रों में राशन सामग्री का वितरण किया जा रहा है। एक मई को लगभग 800 खाने के पैकेट तैयार कर वितरित किए गए। अजमेर दक्षिण के विधायक अनीता भदेल भी सेवादारों के मध्य उपस्थित हुई।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।